सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोलॉजी टिप्स यूट्यूब चैनल को और दबाइए घंटे के बटन को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट। ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों।
तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह के ब्लॉग वेबसाइट को AdSense का अप्रूवल नहीं मिलता है। मैंने पिछले वीडियो में बात किया था कि किस तरह से अपने ब्लॉग वेबसाइट को अप्रूवल हम लोग करवा सकते हैं AdSense के लिए। तो आज की वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किस तरह के ब्लॉग वेबसाइट को अप्रूवल नहीं दिया जाता है। सबसे पहला सवाल बहुत सारे लोग हमसे ये चीज़ कर रहे हैं कि सर ब्लॉग पोस्ट डॉट कॉम से हमने अप्लाई किया, मुझे अप्रूवल मिल गया है लेकिन ऐड नहीं आ रहा है। तो मैं उन लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि ब्लॉग पोस्ट भी उन्हीं का प्रोडक्ट है और ब्लॉगर भी उन्हीं का प्रोडक्ट है। आप उन्हीं के प्रोडक्ट में करके अप्लाई कीजिएगा तो ये आपको अप्रूवल पहले मिलता था लेकिन अब नहीं मिलने वाला है। ये आपका डॉट क्लियर हो गया। अब बात करते हैं दोस्तों फ्री डोमेन, जो आपको टी के, सी एस या सी एफ जो भी है, एम एल, इस तरह के जो डोमेन से आप अप्लाई करते हैं तो आपको अप्रूवल नहीं मिलने वाला है दोस्तों। और तीसरा है दोस्तों कि कंटेंट। आप सोचिएगा कि किसी का भी हम कॉपी कर लें, कॉपी करने के बाद अपने ब्लॉग पे हम उसको पोस्ट कर दें, आपको अप्रूवल मिल जाए। आप उसको भी गूगल AdSense रिजेक्ट कर देता है और बोलता है कॉपीराइटेड कंटेंट आपके ब्लॉग वेबसाइट पे पाया गया है, हम इसे अप्रूवल नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों तीन तरह का ही मेन होता है जो आपके application को रिजेक्ट कर दिया जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों थीम के तरफ। तो थीम भी गूगल AdSense इस तरह का थीम चाहता है कि आप जब मोबाइल पे आपका जब वेबसाइट कोई मोबाइल पे खोले तो बड़ा बड़ा अक्षर में दिखे, यानी मोबाइल फ्रेंडली हो उसको, यानी लोग आसानी से आसानी के साथ आपका जो भी वर्ड अक्षर होता हो उसे पढ़ सके। और तीसरा चीज़ है दोस्तों कि आप अपने ब्लॉग वेबसाइट में आलतू फालतू की गैजेट, जैसे मान लीजिए फेसबुक लिंक, ये वो डीज डास, फेसबुक का पेज लगा लेना, ऐसे कर लेना, वैसे कर लेना, किसी तरह का अजीब सा थीम लगा लेना, इस तरह का थीम वगैरह भी आप लगाइएगा तो आपके ब्लॉग वेबसाइट को अप्रूवल नहीं दिया जाएगा। यानी और पांचवी चीज़ है दोस्तों कि ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है, अगर आपका ब्लॉग website approval हो जाता है, आप सोचते हैं कि उसका टाइटल हम हिंदी में दे दें, हिंदी में दे दें, उसके बाद मुझे अप्रूवल मिल, मिल चुका है तो चलिए आप हिंदी में दे दें, तो हिंदी जो अक्षर होता है ना दोस्तों, तो उसको एच टी एम एल में जब गूगल AdSense कोई भी वर्ड कीवर्ड सबको वो एच टी एम एल में यानी कोडिंग में पहचानता है, तो वो जब एच टी एम एल coding में जब वो जाता है ना तो उसे कुछ समझ में नहीं आता है, तो उस तरह के भी ब्लॉग वेबसाइट का यहाँ पे अप्रूवल को डिसअप्रूव कर दिया जा रहा है। यानी कहने का मतलब है कि उनके वेबसाइट से अप्रूवल ले लिया जाता है और उनको बोला जाता है कि आप इसे ठीक करें, ठीक करके फिर से अप्लाई करें, मैं आपको अप्रूवल दे दूंगा। ये हमारे समझ में नहीं आ रहा है ये क्या है। तो फाइनली दोस्तों आपका जो भी डॉट होगा इस वीडियो में क्लियर हो गया होगा। आपको अपना टॉप लेवल डोमेन लेना होगा और आपको अपना कंटेंट लिखना होगा और इमेज आपको अपना बनाना होगा और यहाँ तक कि दोस्तों डाउनलोड यानी कहने का मतलब अगर अधिक मात्रा में आपके वेबसाइट पे डाउनलोड लिंक है तो उस वेबसाइट को भी अप्रूवल मिलने का कम चांस होता है। दोस्तों एक और कंडीशन है कि यानी गूगल AdSense उस तरह के भी वेबसाइट को अप्रूवल नहीं देता है, जैसे मूवी डाउनलोड वगैरह। मूवी डाउनलोड वगैरह वाले वेबसाइट को भी जल्दी अप्रूवल नहीं मिलता है। तो फाइनली दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे किस तरह के वेबसाइट को अप्रूवल यहाँ पे मिलता है और किस तरह के वेबसाइट को अप्रूवल नहीं मिलता है। अब चलते हैं दोस्तों कि बताते हैं आपको, साफ सुथरा क्लियर कर देते हैं कि आपको अपने वेबसाइट ब्लॉग को किस कैटेगरी के हिसाब से बनाना है, किस तरह से बनाना है कि जल्दी से जल्दी अप्रूवल मिल जाए। तो सबसे पहला आपको टॉप लेवल डोमेन लेना है, आपको थीम जो भी यूज़ करना है वो मोबाइल फ्रेंडली हो, उसमें जो भी कंटेंट आप यूज़ कीजिए वो आपका खुद का हो, और दूसरी और दोस्तों इमेज जो भी इस्तेमाल कीजिए वो आप खुद से बनाइए, कहीं से भी कॉपी वगैरह नहीं कीजिए, और अधिक से अधिक मात्रा में आप वर्ड का ही इस्तेमाल कीजिए, कम मात्रा में जहाँ पे ज़रूरत हो वहाँ पे इमेज का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप अपने ब्लॉग वेबसाइट पे इमेज का भी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपको अप्रूवल नहीं दिया जाएगा, आपके AdSense application को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और आप अपने वेबसाइट में कम मात्रा में डाउनलोड लिंक को भी इस्तेमाल करें, जहाँ पे ज़रूरत हो वहीं पर दे दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपका डाउट क्लियर हो गया है। अब दोबारा मत पूछिएगा कि सर मेरे पास ब्लॉग पोस्ट डॉट कॉम है, मुझे अप्रूवल मिलेगा, सर मैंने यहाँ से कॉपी करके यानी पोस्ट लिख दिया है, मुझे अप्रूवल नहीं मिल रहा है। इस तरह से दोस्तों आप लोगों को नहीं करना है। मैंने बता दिया है कि किस तरह का थीम को यूज़ करें। तो फाइनली दोस्तों आप लोग उसी तरह के थीम को यूज़ कीजिए। जो भी थीम, थीम को आप यूज़ करते हैं तो उसका सारा डिटेल्स दिया होता है कि वो, वो क्या है नहीं है, वो मोबाइल फ्रेंडली है या नहीं है, सब चीज़ उसमें बता दिया जाता है दोस्तों। तो आप लोग उसे देख करके डाउनलोड करिए दोस्तों। मैं ये नहीं कहता हूँ कि हमारा ही थीम को यूज़ करें, ऐसा कुछ नहीं है। आप अगर चाहते हैं दूसरा थीम भी यूज़ करना तो कर सकते हैं, दूसरे थीम को भी AdSense का अप्रूवल दिया जाता है, बशर्ते आपको ये सब चीज़ को देखना होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने Next Video में। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं दोस्तों तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.